आज मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह Windows 10 में Sticky Keys किस तरह बंद कर सकते हैं Sticky Keys बंद करने की Keyboard shortcut क्या है Sticky Keys बंद करने के लिए आपको Shift बटन को 5 बार दबाना पड़ता है अभी आप देख सकते हैं कि Task Bar में यह जो दिख रहा है आपको यह Sticky Keys का आइकन यहाँ पर दिखाई दे रहा है यह आप देख सकते हैं यहाँ पर तो अभी Sticky Keys on है मुझे इसे बंद करना है तो किस तरह बंद कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ Windows 10 में Sticky Keys बंद करने की कीबोर्ट शॉटकट है Shift Key को पाच बार दबाना पड़ता है तो यह है Shift Button इस बटन को मैं पाच बार दबाता हूँ एक दो तीन चार पाच और आप देख सकते हैं यहां से Sticky Keys का जो आइकन था वो चला गया है क्यूंकि हमने Sticky Keys बंद कर दिये